Rohit Sharma की बढ़ेगी टेंशन, वेस्टइंडीज की वनडे टीम में वापस आए दो डेंजर खिलाड़ी। 27 जुलाई से भारत और वेस्टइंडीज के बीच वनडे सीरीज का आगाज हो रहा है। इसके लिए टीम में आईपीएल के धाकड़ खिलाड़ी और फिनिशर सिमरॉन हेटमायर की वापसी हुई है। वहीं टीम में स्पीड स्टार ओसेन थॉमस भी वापस आए हैं। भारत ने वेस्टइंडीज के खिलाफ टेस्ट सीरीज में एक जीरो से जीत ली है। टीम इंडिया की किस्मत खराब रही कि त्रिनाद के पोर्ट ऑफ स्पेन के क्विकर्स पार्क ओवल में मैच के पांचवें दिन बारिश होती रही, इस वजह से मैच ड्रॉ हो गया। अब 27 जुलाई से तीन मैचों की वनडे सीरीज का आगाज हो रहा है। इस वनडे सीरीज के लिए वेस्ट इंडीज टीम में धाकड़ आईपीएल प्लेयर सिमरॉन हेटमायर की वापसी हुई है। वहीं ओसाने थॉमस की करीब तीन साल बाद ओडीआई टीम में कमबैक हुआ है। Nicholas Pooran, Jason Holder team में चयन के लिए उपलब्ध नहीं थे। तेज गेंदबाज जेडन सील्स और लेग स्पिनर यानी करिया भी सर्जरी के बाद रिहैब प्रोसेस से गुजरने के बाद टीम में वापस आ गए हैं, जबकि बाएं हाथ के स्पिनर गुडाकेश मोटी अपनी पीठ के निचले हिस्से के चोट से उभर कर वापस आए हैं। हेटमायर को चयन के लिए खुद को उपलब्ध कराने के बावजूद मई में वेस्ट इंडीज की एक दिवसीय वर्ल्ड कप क्वालिफायर टीम से बाहर कर दिया गया था, क्योंकि तब विंडीज प्रबंधन उन खिलाड़ियों को लंबे समय तक मौका देना चाहते थे जिन्होंने सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया था। क्वालिफायर में सात में से चार गेम हारने के बाद वेस्ट इंडीज की टीम पहली बार ओडीआई वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। हेटमायर आखिरी बार वेस्ट इंडीज के लिए अगस्त 2022 में न्यूजीलैंड के खिलाफ घरेलू टी ट्वेंटी सीरीज खेलेंगे। वहीं वो 26 जुलाई 2021 को वेस्ट इंडीज के लिए ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ब्रिजटाउन में वनडे खेलते हुए नजर आए थे, यानी उनकी करीब दो साल के बाद वनडे टीम में वापसी हुई है। वहीं ओसाने थॉमस ने आखिरी बार वेस्ट इंडीज के लिए 12 जनवरी 2020 को वनडे मैच आयरलैंड के खिलाफ खेला था। वो दिसंबर 2021 में वेस्ट इंडीज के लिए आखिरी बार खेले थे। हाल के दिनों में फिटनेस इशू के कारण वो बाहर हो गए थे। वैसे तो आखिरी बार वेस्ट इंडीज के लिए क्रिकेट 2022 में खेलते हुए दिखे थे। ओसोन ने लंका प्रीमियर लीग में फ्लॉकन्स टीम की ओर से शिरकत की थी। वेस्ट इंडीज के मुख्य चयनकर्ता डेसमंड हिंस ने कहा, हम ओसोन और सिमरॉन की वापसी का स्वागत करते हैं। दोनों पहले भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल चुके हैं। हमारा मानना है कि सेटअप में अच्छी तरह से फिट होंगे। ओसोन तेजी से गेंदबाजी करते, नई गेंद से संभावित विकेट लेने वाले गेंदबाज सिमरॉन फिनिशर हैं। 27 जुलाई से भारत और वेस्ट इंडीज के बीच वनडे सीरीज का आगाज हो रहा है। इसके लिए टीम में आईपीएल के धाकड़ खिलाड़ी और फिनिशर सिमरॉन हेटमायर की वापसी हुई। वहीं टीम में स्पीड स्टार ओसेन थॉमस भी वापस आए हैं। भारत ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ टेस्ट सीरीज एक जीरो से जीत ली है। टीम इंडिया की किस्मत खराब रही कि त्रिनाद के पोर्ट ऑफ स्पेन के क्विकर्स पार्क ओवल में मैच के पांचवें दिन बारिश होती रही, इस वजह से मैच ड्रॉ हो गया।
अब 27 जुलाई से तीन मैचों की वनडे सीरीज का आगाज हो रहा है। इस वनडे सीरीज के लिए वेस्ट इंडीज टीम में धाकड़ आईपीएल प्लेयर सिमरॉन हेटमायर की वापसी हुई है। वहीं ओशेन थॉमस की करीब तीन साल बाद ओडीआई टीम में कमबैक हुआ है। Nicholas Pooran, Jason Holder team में चयन के लिए उपलब्ध नहीं थे। तेज गेंदबाज जेडन सील्स और लेग स्पिनर यानी करिया भी सर्जरी के बाद रिहैब प्रोसेस से गुजरने के बाद टीम में वापस आ गए हैं, जबकि बाएं हाथ के स्पिनर गुडाकेश मोटी अपनी पीठ के निचले हिस्से के चोट कर से उबर कर वापस आ गए हैं टीम में।